आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
सवाल है S solid plus O two gas arrow SO two gas तंत्र के लिए। चार विकल्प दिए हुए हैं। पहला है delta H equal to delta E, दूसरा है delta H greater than delta E, तीसरा है delta E greater than delta H और चौथा है डेल्टा एच बराबर जीरो। अब हम देखते हैं किसी भी अभिक्रिया के लिए कोई हमारे पास अभिक्रिया हो उसके लिए डेल्टा एच का सूत्र होता है डेल्टा एच बराबर delta E plus delta N G R T. यहाँ पर जो डेल्टा ई होता है वह होता है एंथैल्पी में परिवर्तन, डेल्टा ई का मतलब होता है आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, डेल्टा एन जी का मतलब होता है गैसीयस मोलों की संख्या में परिवर्तन और आर का मतलब यूनिवर्सल कांस्टेंट और टी का मतलब ताप। जो हमारा यहाँ पर जो मेन रोल प्ले करेगा वो करेगा डेल्टा एन जी, और डेल्टा एन जी का मैं मतलब बता ही चुका हूँ गैसियस मोलों की संख्या में परिवर्तन, यानी कि उत्पाद के गैसीय मोल, उत्पाद के गैसीय मोल माइनस अभिकारक के गैसीय मोल, अभिकारक के गैसीय मोल। तो मैं इस अभिक्रिया के लिए क्या निकाल लेता हूं, डेल्टा एन जी का मान निकाल लेता हूं। अभिक्रिया है S solid plus O two gas, बना रहा है हमारा एस ओ टू गैस। अब आप देखो यहाँ पर डेल्टा एन जी का मान क्या होगा, उत्पाद के लिए गैसीय मोल। यहाँ पर एक मोल एस ओ टू बन रहा है तो उत्पाद के लिए गैसीय मोल वन हो गया, माइनस अभिकारक के लिए गैसियस मोल। ये जो एस है वो तो आपका ठोस है, इससे तो हमें कोई मतलब है नहीं, हमें क्या चाहिए, गैस का मोल चाहिए। ओ टू का भी क्या है, एक मोल है, तो यहाँ पर डेल्टा एन जी क्या हो जाएगा आपका जीरो। अगर डेल्टा एन जी आपका जीरो होगा तो क्या कहेंगे हम, डेल्टा एच बराबर डेल्टा ई प्लस जीरो गुणा आर टी, तो ये पूरा भी क्या हो जाएगा आपका जीरो। तो यहाँ पर डेल्टा एच किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा ई के। तो यह संबंध देखें किस विकल्प में आ रहा है, पहला विकल्प बराबर क्या है हमारा, डेल्टा एच बराबर डेल्टा ई, तो पहला ही हमारा सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।